हाँ, तो Photoelectric Effect क्या होता है बेटा? देखिए, आ, कोई भी मेरे पास अगर मेटेलिक सरफेस है, मेटल है, लेट्स से ये मेटल, मेटल, इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, लेकिन वो फ्री इलेक्ट्रॉन्स मेटल के अंदर घूमने के लिए फ्री होते हैं। नाउ अगर उनको बाहर निकालना है तो कुछ एनर्जी चाहिए। वो एनर्जी अगर फोटोन से मिल जाए, लाइट से मिल जाए, तो लाइट के इंसिडेंट होने पर जो इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकल जाएँगे, इस फिनोमेना को हम क्या कहते हैं? Photoelectric Effect कहते हैं। और जो इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलते हैं उनको क्या कहते हैं? फोटो इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। ओके, समझ में आई बात? लाइट आके गिरी, लाइट इंसिडेंट हुई और लाइट से एनर्जी लेकर कुछ इलेक्ट्रॉन्स जो हैं हमारे वो बाहर आ जाएँगे। मान लीजिए ये इलेक्ट्रॉन है, ये बाहर निकल गया, ये एक और इलेक्ट्रॉन है, ये बाहर निकल गया। जरूरी नहीं हर एक रे से बाहर निकले, लेकिन जब लाइट गिरी एक सरफेस पे, उससे इलेक्ट्रॉन बाहर आ जाए तो हम इस इफेक्ट को Photoelectric Effect कहते हैं। और जो इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकलते हैं उनको फोटो इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। ठीक है, तो एक बार डेफिनेशन लिख लो। Photoelectric Effect की डेफिनेशन लिखेंगे पहले। When electromagnetic radiations, when electromagnetic radiations of suitable frequency are incident on a metallic surface, then the electrons are emitted. This phenomena is called photoelectric effect. ठीक है, कोई दिक्कत? आगे, the electrons thus emitted are called, क्या कहते हैं उनको, फोटो इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, बिल्कुल दो बेसिक डेफिनेशन हो गई। इसके बाद हम देखेंगे कि photoelectric effect <clears throat> photoelectric effect की स्टडी करने के लिए हमने एक सेटअप बनाया था, वो सेटअप कैसे काम करता है। ठीक है, चलो बढ़े आगे। देखो भाई क्या किया हम लोगों ने, एक ग्लास ट्यूब लिया जिससे कि इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकल पाए, है ना, जिससे सॉरी जिससे लाइट अंदर जा पाए। इसके अंदर एक मेटल ले लिया, इसके ऊपर आके, इस मेटल के ऊपर आके लाइट इंसिडेंट होगी, क्योंकि ग्लास का ट्यूब है, लाइट को रोकने वाला कोई है नहीं, लाइट आकर यहाँ इसके ऊपर इंसिडेंट होगी। ठीक है, ऐसे। ठीक है बेटा। अ, <clears throat> जब लाइट इंसिडेंट होगी तो यहाँ से कुछ इलेक्ट्रॉन्स, कुछ इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो बाहर निकलेंगे। इन इलेक्ट्रॉन्स को कैच करने के लिए हमने यहाँ पर दूसरा मेटल रख दिया, ये ट्यूब को बंद कर दिया हमने, और यहाँ से हम लोग इसे कुछ इस तरीके से कनेक्ट कर देंगे ताकि इलेक्ट्रॉन्स घूम सकें इस तरीके से। अब इलेक्ट्रॉन ऑटोमेटिकली कहाँ से कहाँ जाएंगे, लोअर पोटेंशियल से हायर पोटेंशियल की तरफ जाएंगे। इसलिए हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पर एक, यहाँ पर हमने एक बैटरी लगा दी। हमको क्योंकि इसकी स्टडी करनी है, हमें ये करंट मेजर करना होगा कि इलेक्ट्रॉन्स कितने जा रहे हैं पास, ये मेजर करने के लिए करंट मेजर करना होगा, इसलिए हम लोगों ने एक अमीटर लगाया। और क्योंकि स्टडी करनी है इसलिए हम वेरिएबल पोटेंशियल डिफरेंस लगाएंगे, जिसकी वजह से हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस और करंट के बीच में रिलेशंस की स्टडी कर पाए। ओके, ये हमारी कहानी है, बिल्कुल बेसिक वाली। इस डायग्राम को बना लीजिए। इसमें ये जो प्लेट है इसको हम कहेंगे एमिटर, और कैथोड, क्या कहेंगे? कैथोड कहेंगे। और ये वाला क्या हो जाएगा? अनोड हो जाएगा। ओके, समझ में आई बात? अब आप बोलोगे सर ये वेरिएबल बैटरी कैसे लगाते हैं, वेरिएबल बैटरी कैसे बनेगी? तो यार बैटरी के अक्रॉस रियोस्टेट लगा दो, हो जाएगा काम। देखो कैसे, ये वाला पॉइंट ए है ना, अच्छा इस पॉइंट को मैंने ए बोल दिया, इसको बी बोल दिया। तो क्या है, ये ए है, ये बी है। हम लोगों ने एक बैटरी ऐसे लगाई और बी सो बी को इससे कनेक्ट करने के लिए एक काम करता हूँ, बी को थोड़ा ऊपर बना लेता हूँ। यहाँ पर एक इस तरीके का जैक लगा दिया। इस जैक को मूव करेंगे तो ऑब्वियसली ए और बी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस वेरी करेगा। ठीक है, ये कहानी है। ठीक है, वेरिएबल बैटरी ऐसे लगाते हैं, रियोस्टेट लगा के। चलो <clears throat> तो आ, ये सिचुएशन हमने यूज़ करी टू स्टडी, ये सेटअप हमने यूज़ किया to study what, to study photoelectric effect. इसलिए इसमें जो करंट आया, देखो लाइट गिरने से इलेक्ट्रॉन निकले, Photoelectric Effect हो गया। अच्छा, इलेक्ट्रॉन उधर जा रहे हैं तो ऑब्वियसली चीज़ है कि करंट उल्टा होगा, राइट। मैंने उल्टा सही गलत बना दिया था, करंट इधर जाएगा। इस करंट को हम क्या बोलेंगे, फोटो इलेक्ट्रिक सेटअप में जो करंट आएगा उसको कहेंगे Photoelectric करंट। ठीक है, समझ में आई बात? कोई दिक्कत?
No sir.
तो अभी तक सब कुछ क्लियर है? हाँ। अब मैंने जब Photoelectric Effect के बारे में बात की थी तो मैंने एक लिखा था ऑफ सूटेबल फ्रीक्वेंसी, जो लाइट गिरनी चाहिए सूटेबल फ्रीक्वेंसी की गिरनी चाहिए। एक्चुअली उसके पीछे कॉन्सेप्ट है वर्क फंक्शन का। क्या, कौन सा कॉन्सेप्ट है? Work function. हालांकि एग्जैक्टली यहाँ पे थोड़ी देर बाद समझ में आएगा, पर अभी एक बार डेफिनेशन लिख लो, वर्क फंक्शन। वर्क फंक्शन या फिर इसको थ्रेशोल्ड एनर्जी भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? थ्रेशोल्ड एनर्जी भी कहते हैं। ये क्या होता है? This is the minimum energy, minimum energy required by electron to come out of a metallic surface. एक इलेक्ट्रॉन को सर, एक मेटलिक सरफेस से बाहर निकलने के लिए जो मिनिमम एनर्जी की जरूरत होती है उसको क्या बोलते हैं? वर्क फंक्शन कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? वर्क फंक्शन कहते हैं। ठीक है बेटा, कोई दिक्कत है इसमें? हम्म,
No sir.
कॉपी कर लो,
Sir
हो गया कॉपी? ठीक ठीक।
Yes sir.
अब देखो कुछ डेफिनेशंस हैं। अच्छा पहले एक काम करते हैं, सबसे पहले जो पहला ऑब्जर्वेशन लिया गया वो किसके बीच में लेंगे हम लोग? करंट और पोटेंशियल डिफरेंस के बीच में। ये anode potential with respect to cathode, इसका और करंट का रिलेशन हमने ड्रॉ किया है ग्राफ पे, रीडिंग ले लेके। तो हमने क्या देखा, फोटो इलेक्ट्रिक करंट इधर है और ये वी क्या है आपका, basically this is your anode potential. इसमें हमने क्या देखा कि जो करंट आया वो करंट कुछ इस तरीके से वेरी किया, बिना पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किए भी कुछ करंट आ रहा था और अल्टीमेटली पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाते गए, करंट बढ़ता रहा, बट अल्टीमेटली एक जगह पे आके करंट स्टेबल हो गया, इससे ज़्यादा करंट कभी नहीं हुआ, करंट इससे ज़्यादा गया ही नहीं। ठीक है, इस करंट को हमने क्या कहा, सैचुरेशन करंट। क्या कहा हमने इसको? Saturation current. देखो क्या लॉजिक है इसके पीछे, समझो कि आ, बिना पोटेंशियल डिफरेंस के भी करंट आ रहा है, दैट मीन्स जो इलेक्ट्रॉन निकलने का मैकेनिज्म है वो बैटरी की वजह से नहीं है, वो लाइट की वजह से। ये हमने यहाँ पे कंफर्म कर लिया कि हाँ भैया बिना पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किए भी इलेक्ट्रॉन्स बाहर निकल रहे हैं, दैट मीन्स वो लाइट की वजह से ही निकल रहे हैं। तो सैचुरेशन करंट क्या है, एक पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करने पे करंट एक लेवल से ऊपर क्यों नहीं गया? क्योंकि क्या हुआ कि आपका जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो नया इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकाल रहा है, वो क्या कर रहा है, जो इलेक्ट्रॉन आपके कैथोड से बाहर निक-, निकले थे वो रैंडम डायरेक्शन में निकल रहे थे। पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करने पे वो क्या कर सकता है, सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स को एनोड की तरफ बुला सकता है। एक बार उसने सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स को एनोड की तरफ बुला लिया, सारे इलेक्ट्रॉन्स जो कैथोड से निकले वो एनोड पर पहुंच गए, उसके बाद आप और कितना ही पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करो करंट पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ओके बेटा, समझ में आई बात?
हम्म।
कॉपी कर लो फिर से। तो सैचुरेशन करंट कौन सा करंट है, डेफिनेशन लिख लेंगे हम थोड़ी देर में, बट सैचुरेशन करंट कौन सा करंट है, जब सारे इलेक्ट्रॉन्स जो कि कैथोड से निकले हैं वो अगर एनोड पहुंच जाएं, एनोड तक पहुंच जाएं, तो उस केस में जो करंट आएगा उसको हम लोग सैचुरेशन करंट कहते हैं। नाउ जब मैंने ये ग्राफ बनाया तो ऑटोमेटिकली दिमाग में क्यूरियोसिटी आई कि अगर मैं पोटेंशियल डिफरेंस को नेगेटिव कर दूंगा तो क्या होगा। तो हमने जब नेगेटिव पोटेंशियल अप्लाई करके देखा तो we found कि एक particular negative potential difference apply करने पर कोई भी करंट फ्लो करना बंद कर देता, मतलब कोई करंट फ्लो कर ही नहीं रहा है, एक लिमिट से ज़्यादा नेगेटिव पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर दिया तो। ओके, कोई दिक्कत? हम्म, इसको हमने क्या नाम दिया, माइनस we stopping. इसका जो मैग्नीट्यूड है नेगेटिव पोटेंशियल का उसको कहा है स्टॉपिंग पोटेंशियल, और इसका नाम क्या, तो बेसिकली ये पोटेंशियल की डिफरेंस कितना हो गया, माइनस ऑफ वी पोटेंशियल हो गया, ठीक है, वी स्टॉपिंग पोटेंशियल हो गया। और तो कुछ और जो डेफिनेशन में बोल रहा था दोनों लिख ही लेते हैं एक बार। पहला है सैचुरेशन करंट। क्या है? सैचुरेशन करंट। क्या होता है ये? When all photoelectrons, when all photoelectrons emitted by cathode reach the anode, then the current flowing in the circuit at that instant is known as saturation current. ठीक है, लिख लो। हो गया?
Yes.
ओके, अगला टॉपिक क्या होगा? अगला डेफिनेशन क्या होगा? Stopping potential. Potential, stopping potential. Stopping potential क्या होता है? This is the minimum magnitude of negative potential, minimum magnitude, magnitude of negative potential of anode with respect to cathode for which current is zero. ठीक है, it is also called cut off voltage. क्या कहते हैं इसका और नाम क्या है? Cut off voltage. Okay बेटा, ध्यान दीजिएगा डेफिनेशन पे, ये मैग्नीट्यूड ऑफ नेगेटिव पोटेंशियल है। नेगेटिव पोटेंशियल मतलब साइन के साथ नहीं है ये। कहने का मतलब ये है कि अगर आपके आ, आपका जो स्टॉपिंग पोटेंशियल होगा ना वो थ्री वोल्ट लिखा हुआ है, मतलब आपने माइनस थ्री वोल्ट अप्लाई करोगे तब करंट जीरो हो जाएगा, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, सैचुरेशन करंट हो गया, स्टॉपिंग पोटेंशियल हो गया, अगला है रिटार्डिंग पोटेंशियल। क्या है अगला? रिटार्डिंग पोटेंशियल। ये सब बिल्कुल बेसिक डेफिनेशन से बेटा लिख लो एक बार, फिर पढ़ाई शुरू होगी इसकी। ये क्या होता है लिखेंगे, negative potential of anode, negative potential of anode with respect to cathode which is less than stopping potential। ठीक है, अगर एनोड का पोटेंशियल कैथोड से कम है, नेगेटिव है, लेकिन वो पोटेंशियल आप जो डिफरेंस जो है वो स्टॉपिंग पोटेंशियल से कम है, तो उस नेगेटिव पोटेंशियल के मैग्नीट्यूड को क्या कहेंगे? रिटार्डिंग पोटेंशियल कहते हैं, ठीक है। क्योंकि वो पोटेंशियल क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन्स को वहां जाने से रोकेगा, इलेक्ट्रॉन्स को स्लो करेगा। अब देखो, ये एक्सपेरिमेंट कर रहा था आइंस्टीन, उसने ऑब्जर्वेशंस क्या लिए, ऑब्जर्वेशंस मेड बाय आइंस्टीन देखेंगे ऑब्जर्वेशंस। उसने सबसे पहले तो करंट और इंटेंसिटी ऑफ लाइट के बीच में ग्राफ बनाया।
What he found was कि जो ग्राफ है एकदम स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, मतलब जैसे जैसे आप इंटेंसिटी ऑफ लाइट बढ़ा रहे हो वैसे वैसे करंट बढ़ रहा है, इसमें कोई दिमाग लगाने वाली बात नहीं, बहुत बढ़िया है। उसने बोला मतलब कि लाइट की वजह से ही करंट आ रहा है, इसमें कोई शक वाली बात बची नहीं। ओके, कॉपी कर लो फटाफट। फिर उसने क्या किया, हम्म, ये क्या हुआ,
सर पहला वाला ऑब्जर्वेशन नंबर बोल दीजिए तो सर।
एक सेकंड बेटा, ऑब्जर्वेशन मैंने ग्राफ बनाया ना वही है, और क्या क्या ग्राफ बनाया था देख लो, ये बनाया था ना इंटेंसिटी और करंट वर्सेस इंटेंसिटी, ये करंट है, इधर इंटेंसिटी है, ठीक है। आगे बढ़े,
Yes sir.
चलो अगला क्या है, सेकंड ऑब्जर्वेशन ये थी उसकी, वही जो जो ग्राफ हम ऑलरेडी बना चुके थे ना थोड़ी देर पहले, वही ग्राफ बनाया उसने भी, कि आपका जो फोटो इलेक्ट्रिक करंट है उसका वर्सेस पोटेंशियल डिफरेंस का ग्राफ उसने बनाया, but for different intensities of light बनाया। तो एक इंटेंसिटी उसने यूज करी तो ग्राफ आया कुछ ऐसा, फिर उसने इंटेंसिटी चेंज करी तो इंटरेस्टिंगली उसने दो चीज़ें देखी। एक तो चीज़ देखी उसने सैचुरेशन करंट वाली, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर उसकी जो इंटेंसिटी है, ये इंटेंसिटी टू है, यहाँ पर लाइट की इंटेंसिटी इंटेंसिटी वन है। कोई कंफ्यूजन ना हो क्योंकि आई से करंट, आई से भी इंटेंसिटी है, तो इसलिए इंटेंसिटी वन है। इंटेंसिटी टू जो है वो ग्रेटर देन इंटेंसिटी वन है, उस केस में करंट जो है वो इंक्रीज हो रहा है विथ इंटेंसिटी। मतलब क्या देखा उसने, इंटेंसिटी बढ़ाने से करंट इंक्रीज कर रहा है, सैचुरेशन करंट इंक्रीज कर रहा है। But at the same time एक चीज उसने क्या ऑब्जर्व करी कि यार ये जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है ना, ये इंटेंसिटी पे डिपेंड नहीं कर रहा। नोट करने लायक बात क्या थी, V stopping does not depend on intensity of light. ठीक है, उसने क्या किया, सोडियम लैंप लिया, सोडियम लैंप पहले कम इंटेंसिटी पे चलाया, फिर सोडियम लैंप को ही ज़्यादा इंटेंसिटी पे चलाया, करंट बढ़ गया पर स्टॉपिंग पोटेंशियल पे कोई फर्क नहीं पड़ा। कॉपी हो गया। तो देखो आपके मेरे जैसा कोई होता यहीं पे खुश हो जाता, लेकिन आइंस्टीन आइंस्टीन था, वो उसके आगे और भी हरकतें और भी डेटा कलेक्ट करता गया। क्या क्या डेटा उसने कलेक्ट किया, क्या क्या चीज़ें और ऑब्जर्व करी उसने, एक बार देखते हैं। सबसे पहले तो यहाँ से एक चीज़ उसने कंक्लूड करी। क्या कंक्लूड की यार ये स्टॉपिंग पोटेंशियल एग्जिस्ट कर रहा है, सिर्फ ये एग्जिस्ट कर रहा है तो क्यों कर रहा है? क्योंकि even the electron that has got highest energy, highest kinetic energy, उसको भी स्टॉपिंग पोटेंशियल पर रोक दिया जा रहा है फ्रॉम रीचिंग अनोड। ओके, कैथोड से जो इलेक्ट्रॉन निकला, अलग अलग इलेक्ट्रॉन अलग अलग काइनेटिक एनर्जी लेके निकले, लेकिन even the electrons with maximum kinetic energy were stopped by applying stopping potential. ठीक है, इसलिए उसने कंक्लूड किया कि अगर मैं नंबर ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन्स जो इमिट हुए हैं वर्सेस काइनेटिक एनर्जी का ग्राफ बनाऊं तो मुझे क्या दिखेगा? मेरे को एक लिमिट दिखेगी कि सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स जो हैं उससे कम ही काइनेटिक एनर्जी रखते हैं। वो लिमिट क्या होगी? ई इंटू we stopping, क्योंकि इससे इतना पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करने पे इलेक्ट्रॉन पार नहीं कर पा रहे थे उस डिफरेंस को। इसलिए उसने बोला कि जो ग्राफ बनेगा वो कुछ ऐसा होगा, थोड़ा बहुत शेप आगे पीछे हो सकता है बट रहेगा ऐसा ही कुछ ना कुछ। बस इंपॉर्टेंट ये है कि एक there will exist a maximum kinetic energy, इसीलिए ऐसा हो रहा है। उसने बोला कि अगर स्टॉपिंग पोटेंशियल है इसका मतलब एक मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी भी है, उस एनर्जी से ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी वाला कोई भी इलेक्ट्रॉन एग्जिस्ट नहीं करता है। ठीक है, कोई दिक्कत? ओके। तीसरी बात उसने कही, तीसरी ऑब्जर्वेशन उसने ली कि मैं काम करता हूँ, मैं लाइट की इंटेंसिटी चेंज करने की जगह उसकी फ्रीक्वेंसी चेंज करता हूँ। ठीक है, उसने क्या किया, फ्रीक्वेंसी चेंज करके देखी। जब उसने लाइट की फ्रीक्वेंसी चेंज करके देखी तो उसने ऑब्जर्व किया कि वो जो आपका Photoelectric Effect है वो anode potential minus cathode potential अगर मैं वेरी करता हूँ तो उसके साथ करंट तो वेरी करेगा ही, पर अगर मैं अलग अलग फ्रीक्वेंसी यूज़ करता हूँ तो उसने देखा कि अलग अलग फ्रीक्वेंसी के लिए स्टॉपिंग पोटेंशियल अलग अलग आया। मान लीजिए यहाँ पे फ्रीक्वेंसी न्यू वन है, इसकी फ्रीक्वेंसी न्यू टू है, इसकी फ्रीक्वेंसी न्यू थ्री है, तो अलग अलग फ्रीक्वेंसी के लिए अलग अलग स्टॉपिंग पोटेंशियल आया। Nu three is greater than nu two is greater than nu one, और इसलिए stopping potential three is greater than stopping potential two is greater than stopping potential one. Okay, समझ में आई बात? आगे बढ़े।
आगे बढ़े हैं,
Yes.
सब ठीक है बेटा?
Yes, sir.
पक्का? चलो फिर अब देखो, जैसे ये लिखा, एक नेचुरल सी बात दिमाग में क्या आ रही है कि क्यों नहीं मैं इन दोनों के बीच में ग्राफ बना लूं, है ना, स्टॉपिंग पोटेंशियल और फ्रीक्वेंसी के बीच में। ये सुनो, हम्म, बोलो, लग रहा है, मन कर रहा है कि नहीं कर रहा? मेरा तो कर रहा है कि मैं स्टॉपिंग पोटेंशियल और फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट के बीच में रिलेशन देख लूँ ग्राफ बना के, मतलब अलग अलग फ्रीक्वेंसी यूज़ करूँ, अलग अलग स्टॉपिंग पोटेंशियल मेजर करूँ और करस्पॉन्डिंगली मैं ग्राफ ड्रॉ कर लूँ। तो वही किया आइंस्टीन ने भी। उसने क्या बोला, क्या स्टॉपिंग पोटेंशियल क्यों ड्रॉ करूँ जब स्टॉपिंग पोटेंशियल से अच्छी चीज़ है मेरे पास, क्या उसका प्रोपोर्शनल है के मैक्स, जो कि ई टाइम्स we stopping था, याद आया? हम्म, और इधर फ्रीक्वेंसी। तो उसने क्या किया, उसने ये ग्राफ ड्रॉ किया। तो उसे मजा आ गया क्योंकि ग्राफ जो है एकदम परफेक्ट स्ट्रेट लाइन आया।
ठीक है, समझ में आई बात? ग्राफ जो है एक परफेक्ट स्ट्रेट लाइन आया, इसलिए आइंस्टीन खुश हो गया। ठीक है, पर यहां पर एक बात और कहूंगा, आप और मैं होते यहाँ पे इतना करने का तो पक्के से रुक जाते। अगर हमारे दिमाग में ये चीज़ आ भी जाती कि हम एक्सपेरिमेंट्स कर करके सॉल्व कर रहे हैं, यहाँ पे तो हम पक्के से रुक जाते हैं। पर वो आइंस्टीन था, आइंस्टीन ने बोला नहीं, अभी कुछ और बाकी है, एक वेरिएबल बाकी है एडजस्ट करना। सोचो कौन पूरे सेटअप में हम लोगों ने सब कुछ चेंज कर दिया ना, कोई एक चीज़ छूट गई है, बताओ क्या क्या छूटी है। अब आइंस्टीन उसी को चेंज करेगा। पोटेंशियल डिफरेंस, करंट, लाइट की इंटेंसिटी, फ्रीक्वेंसी, सब कुछ तो चेंज कर ही दिया, बचा क्या? कुछ बचा है क्या?
रिटार्डिंग रिटार्डिंग पोटेंशियल।
स्टार्टिंग पोटेंशियल वो वो तो अपने आप होता है बेटा, वेरी क्या करना उसमें। एक चीज़ बची है हमारे सेटअप में, एक चीज़ बची हुई है जिसको अभी भी चेंज कर सकते हैं, वो मेटल जिससे इलेक्ट्रॉन निकल रहा है। समझ में आई बात? आया ना? समझ में आया?
Yes sir.
Yes sir.
वो मेटल जिससे इलेक्ट्रॉन निकल रहा है अब उसको वेरी करेगा। जब उसने उसे वेरी किया तो क्या हुआ, उसने देखा कि मेटल वेरी करने पर भी ग्राफ स्ट्रेट लाइन ही आ रहा है। एंड इंटरेस्टिंगली ग्राफ सिर्फ स्ट्रेट ही नहीं आ रहा, पिछले ग्राफ के पैरेलल भी आ रहा है। तीसरा लगाऊं मेटल तब भी वही हो रहा है। हाँ, इंटरसेप्ट चेंज हो रहा है लेकिन स्लोप चेंज नहीं हो रहा है। उसने बोला <clears throat> एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी से कम फ्रीक्वेंसी पे कोई इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकल रहा, उस फ्रीक्वेंसी को हम लोग थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कह देते हैं। अब देखो जरा, एग्जाम में लिखा रहेगा थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, तो ध्यान दीजिए फ्रीक्वेंसी, मिनिमम फ्रीक्वेंसी के करस्पॉन्डिंग तो मैक्सिमम वेवलेंथ आएगा ना भाई, क्योंकि वेवलेंथ कितना हो जाएगा, C by frequency, right. Threshold frequency क्या बोलोगे, minimum frequency for causing photoelectric effect, but threshold wavelength क्या हो जाएगा, maximum wavelength for causing photoelectric effect, right. समझ में आ रही बात? हम्म, अब देखो, ये थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी मेटल पे डिपेंड कर रही है, मतलब मेटल की प्रॉपर्टी है। तो हाँ, मेटल का वर्क फंक्शन था ना, था कि नहीं था? हम्म, था कि नहीं?
Yes sir.
So basically इससे हमें क्या देखने को मिला, हमने बोला कि के मैक्स जो है that is equal to tan theta into nu minus nu threshold आ रहा है किसी भी ग्राफ के लिए कि नहीं आ रहा? हम्म, बोलो। एंड इंटरेस्टिंगली ये जो tan theta है पता है कितना है? 6.626 into ten to power minus thirty four S I units. <clears throat> समझ में आई बात? ये क्या है? ये प्लैंक्स कांस्टेंट एच है, है ना?
Yes sir.
तो बेसिकली हमारे पास इक्वेशन क्या बनी? हमारे पास इक्वेशन बनी K max is equal to H nu minus H nu threshold, right? ये जो एच न्यू थ्रेशोल्ड है यही आपका बेसिकली वर्क फंक्शन है, और वर्क फंक्शन को हम लोग रिप्रेजेंट किससे करते हैं? डब्ल्यू से या फिर फाई से। तो के मैक्स क्या आ गया? एच न्यू माइनस फाई। ठीक है, समझ में आई बात? खैर एच वेच के बारे में बात आइंस्टीन ने नहीं करी थी, बाद में आया सब, पर ये हमारी इक्वेशन बनी। आज की डेट में हम इस तरीके से इजीली पढ़ सकते हैं, ठीक है। और आइंस्टीन ने यह भी देखा कि जो भी हो रहा था इंस्टेंट हो रहा था, ऐसा नहीं था कि आज लगाया और कल शुरू हुआ या एक घंटे बाद शुरू हुआ या इवन पाँच मिनट बाद शुरू हुआ। बस जैसे ही वो कनेक्शन चेंज करता था वैसे ही करंट वगैरह सब कुछ एडजस्ट हो जाता था, चेंज हो जाता था। ठीक है बेटा। अब इन ऑब्जर्वेशंस के बेसिस पर आइंस्टीन ने बोला कि देखो भैया, लाइट जो आप लोग इतनी दिनों से बकवास कर रहे हो कि लाइट वेव है, लाइट वेव नहीं है, लाइट पार्टिकल। ठीक है, आइंस्टीन ने क्या बोला? लाइट पार्टिकल है, लाइट वेव नहीं हो सकती। ऐसा क्यों हो गया भैया?
उसने कहा कि देखो यार, तीन प्रॉब्लम्स हैं लाइट के वेव होने में। मेरा Photoelectric इफेक्ट जो है ना वो एक्सप्लेन ही नहीं हो सकता लाइट को वेव मान के। तीन मेजर प्रॉब्लम्स हैं। क्या मेजर प्रॉब्लम्स है सर? देखो भाई, सबसे पहले तो इंटेंसिटी की प्रॉब्लम है। क्या? आ, कि आ, एक सेकंड, उसने कहा कि लाइट की इंटेंसिटी बढ़ाने से मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी चेंज क्यों नहीं हो रही, मतलब स्टॉपिंग पोटेंशियल उतना ही क्यों रह जा रहा है। इंटेंसिटी बढ़ाओगे तो ज़्यादा एनर्जी गिरेगी, है ना। अगर आप इंटेंसिटी बढ़ाओगे तो ज़्यादा एनर्जी आएगी, इलेक्ट्रिक फील्ड बड़ा होगा, ज़्यादा एनर्जी आएगी तो इलेक्ट्रॉन्स को ज़्यादा एनर्जी मिलनी चाहिए, मतलब इलेक्ट्रॉन की मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी बढ़नी चाहिए, लेकिन बढ़ नहीं रही, ये प्रॉब्लम है। ठीक है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि इंटेंसिटी बढ़ाने से काइनेटिक एनर्जी चेंज क्यों नहीं हो रही। अगर लाइट वेव है, वेव कंटिन्यूसली आती है, ज़्यादा इंटेंसिटी दोगे लाइट एनर्जी जल्दी जल्दी आएगी तो काइनेटिक एनर्जी बढ़ जानी चाहिए इलेक्ट्रॉन्स की, क्यों नहीं बढ़ रही? ये पहली प्रॉब्लम। दूसरी प्रॉब्लम सुनो, दूसरी प्रॉब्लम है फ्रीक्वेंसी की प्रॉब्लम। ऐसा क्यों हुआ कि एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी से कम फ्रीक्वेंसी पे कोई इलेक्ट्रॉन बाहर निकला ही नहीं? हम्म, कितनी भी इंटेंसिटी बढ़ा दूं मैं, अगर फ्रीक्वेंसी को ना बढ़ाऊं तो कोई भी इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकल रहा। ऐसा क्यों हो रहा है भाई? अगर लाइट वेव है, एनर्जी बढ़ाऊंगा, ज़्यादा एनर्जी पहुंचेगी इलेक्ट्रॉन्स तक, इलेक्ट्रॉन को बाहर आना चाहिए। तो फ्रीक्वेंसी प्रॉब्लम तो एक मेजर प्रॉब्लम है। और तीसरी प्रॉब्लम है टाइम डिले प्रॉब्लम। अभी टाइम डिले प्रॉब्लम क्या है सर? तो देखो, उसने कैलकुलेशन करी कि जिस इंटेंसिटी ऑफ लाइट के लिए वो एक्सपेरिमेंट कर रहा है उससे क्या होगा कि आ, उसने कैलकुलेट किया इलेक्ट्रॉन के जो साइज़ है उस साइज़ पर इलेक्ट्रॉन को कुछ एनर्जी चाहिए इलेक्ट्रॉन को बाहर निकलने के लिए। बाहर निकलने के लिए जो एनर्जी चाहिए वो एनर्जी मिलने में उसे कितना टाइम लगेगा, है ना, क्योंकि इंटेंसिटी अगर फिक्स है तो energy per unit area per unit time fixed है।
अब अगर energy per unit area per unit time fixed है, इलेक्ट्रॉन का एरिया फिक्स्ड है। अब हालांकि उसने इलेक्ट्रॉन का एरिया नहीं लिया था, उसने पूरे न्यूक्लियस का साइज का एरिया ले लिया था। बोला था इलेक्ट्रॉन चलो न्यूक्लियस के बराबर मान लिया, और बोलो तो उसने न्यूक्लियस के एरिया के बराबर एरिया पे बोला कि इतने एरिया में लाइट अगर गिराता हूं तो कितनी देर में इलेक्ट्रॉन को सफिशिएंट एनर्जी मिलेगी to leave the metallic surface. ठीक है, he did his calculations, very precise calculations, and he arrived at the result of eight hours कि आठ घंटे में इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिलेगी मेटल से बाहर निकलने की, जबकि इलेक्ट्रॉन तो तुरंत बाहर निकल जा रहे हैं, है ना। उसने क्या बोला था, इंस्टेंटेनियस है ना सारा का सारा इफेक्ट। वैसे भी अगर आठ घंटे की बात हो जाती है तो आठ घंटे में तो इलेक्ट्रॉन पचहत्तर बार टकरा के एनर्जी और लूज कर देता, तो इलेक्ट्रॉन बेसिकली एनर्जी निकल बाहर निकलता ही नहीं। अगर लाइट वेव होती है ना बेटा, हम Photoelectric इफेक्ट देख ही नहीं पाते, ऑब्जर्व ही नहीं होता, होता ही नहीं, फिनोमेना एग्जिस्ट नहीं करता। जी आइंस्टीन ने कह दिया। ठीक है, ये तीन प्रॉब्लम्स इतनी बड़ी प्रॉब्लम्स थी जिनको कोई आंसर दे नहीं पा रहा था कि अगर लाइट वेव है तो ये तीन प्रॉब्लम्स मेरी सॉल्व करो। ठीक है, आइंस्टीन ने बोला इसका एक ही एक्सप्लेनेशन हो सकता है, क्या कि लाइट वेव नहीं है, लाइट पार्टिकल है। Light is made of stream of particles. उसी थ्योरी पे आ गए जहां पे कौन था, आइंस्टीन था। बस उसने उन पार्टिकल्स का नाम, आइंस्टीन उन पार्टिकल्स का नाम दे दिया फोटोन्स। क्या नाम दे दिया, फोटोन्स। बोला कि अलग अलग फ्रीक्वेंसी के करस्पॉन्डिंग डिफरेंट फोटोन्स निकलते हैं, मतलब साइज उसका अलग हो सकता है, मास अलग हो सकता है, पर लाइट पार्टिकल से बनी हुई है, वेव से नहीं बनी हुई है। और अगर आप लाइट को पार्टिकल मान लोगे, फोटोन्स का बना हुआ मान लोगे, तो मैं जितनी प्रॉब्लम्स आ रही हैं इस Photoelectric इफेक्ट को एक्सप्लेन करने में, उन सबको एक्सप्लेन कर सकता हूँ। क्या बोला उसने, देखो भैया, फोटोन की जब आप फ्रीक्वेंसी चेंज करते हो तो एक फोटोन की जो एनर्जी है वो उस फ्रीक्वेंसी के करस्पॉन्डिंग होती है। वो फ्रीक्वे वो एनर्जी है आपकी ये एच न्यू, या उसने टेन थीटा का नाम दिया था ए, तो ए न्यू। ठीक है, हर एक फोटोन का इतनी एनर्जी है। अब अगर ये एनर्जी फाई से कम है, मतलब वर्क फंक्शन से कम है, तो जितने मर्जी फोटोन मान लो कोई इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकलेगा। उसने ये भी बोला कि ऐसा नहीं कि एक ही साथ एक इलेक्ट्रॉन को दो दो फोटोन मिल सकते हैं, मिल ही नहीं सकते। इसकी प्रोबेबिलिटी इम्पॉसिबल है कि एक साथ एक इलेक्ट्रॉन को दो फोटोन मिल जाए। अगर एक इलेक्ट्रॉन को एक फोटोन मिलता भी है, इलेक्ट्रॉन जंप करेगा, तो इधर उधर कोलाइड करेगा, एनर्जी लूज करेगा, उसके बाद ही अगला फोटोन मिलेगा, इसलिए इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं निकल पाएगा अगर उस फोटोन की एनर्जी इस वर्क फंक्शन से कम है तो।
सो फ्रीक्वेंसी बढ़ाते हो तो फोटोन की एनर्जी बढ़ती है, एच न्यू के बराबर फोटोन की एनर्जी होती है। और बेसिकली हर एक फोटोन जो है वो एक इलेक्ट्रॉन पे आके गिरेगा। अगर फोटोन की एनर्जी इलेक्ट्रॉन को बाहर निकलने के लिए सफिशिएंट है तभी इलेक्ट्रॉन बाहर आ सकता, नहीं तो बाहर नहीं आ सकता। तो फ्रीक्वेंसी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई कि एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी से कम फ्रीक्वेंसी पे कितनी भी लाइट दे दो इलेक्ट्रॉन बाहर क्यों नहीं आ रहा है, ठीक है। दूसरी इंटेंसिटी प्रॉब्लम। इंटेंसिटी प्रॉब्लम क्या थी कि भैया इंटेंसिटी बढ़ाने पर भी स्टॉपिंग पोटेंशियल क्यों नहीं चेंज हो रहा? क्योंकि इंटेंसिटी बढ़ाने से एक फोटोन की एनर्जी चेंज नहीं हो रही। इंटेंसिटी बढ़ाने से एक फोटोन की एनर्जी चेंज नहीं हो रही। हाँ, नंबर ऑफ फोटोन्स बढ़ जा रहे हैं, इसलिए ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स को एनर्जी मिल रही है, इसलिए ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स बाहर आ रहे हैं, इसलिए सैचुरेशन करंट बढ़ जा रहा है, पर स्टॉपिंग पोटेंशियल चेंज नहीं होगा क्योंकि काइनेटिक एनर्जी चेंज नहीं होगी, ठीक है। नेक्स्ट, टाइम डिले प्रॉब्लम। उसने बोला देखो यार, कंसिडर करो एक पार्क को, उस पार्क में आप बहुत सारे फ्लावर्स हैं, पौधे हैं, प्लांट्स हैं, आपको उन्हें पानी देना है। अब पानी देने के दो तरीके हैं, एक है कंटिन्यूस मेथड, जैसे कि फॉर एग्जांपल एक फवारा लगा दो, गार्डन वाला फवारा आता है ना जो, वो लगा दो, उससे पानी धीरे धीरे सारे पौधों को मिलता रहेगा। लेकिन पानी मिलने का रेट इतना कम है कि हर एक पौधे को पूरा पानी मिलने में कम से कम एक घंटा डेढ़ घंटा लग जाता है, क्योंकि सारे पौधों में पानी एक साथ जा रहा है। वो आपका वेव मॉडल हुआ। मैंने बोला नहीं, पार्टिकल मॉडल तो कुछ और है। क्या है? आप एक बाल्टी लेके गए जिस बाल्टी में बहुत सारे वाटर बलून थे, ठीक है, आपने वो बलून पार्क के बीच में गए, आपने आप और आपने उन बलून्स को हवा में फेंक दिया। अब जिस पौधे के ऊपर वो बलून गिर गया उस बलून को एक झटके में पूरा पानी मिल गया, और जिसके ऊपर नहीं गिरा उसको कुछ नहीं मिला। अगर बलून का साइज छोटा है, पानी उसमें कम है, तो कोई भी पौधे को पूरा पानी नहीं, नहीं मिला, किसी भी इलेक्ट्रॉन को पूरी एनर्जी नहीं मिली, इसलिए कोई भी इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं आ पाया, फ्रीक्वेंसी प्रॉब्लम हो गई, ठीक है। अगर बलून्स का साइज बड़ा है तो जिस भी पौधे पे गिरेगा उसको सफिशिएंट एनर्जी मिल जाएगी, जिस भी इलेक्ट्रॉन पे फोटोन गिरेगा उसको सफिशिएंट एनर्जी मिल जाएगी, और वो फोटोन, वो इलेक्ट्रॉन बाहर आ सकता है। हो गई बात, सारी की सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, है ना। तो इसलिए आइंस्टीन ने बोला लाइट जो है पार्टिकल्स है, लाइट वेव नहीं है। ठीक है बेटा, समझ में आई बात?
Yes sir.
ओके, सो ये आइंस्टीन ने सब कुछ कह दिया।
फिर इसको प्लैंक ने थोड़ा सा बदला, मतलब बोला कि नहीं, प्लैंक ने बोला देखो लाइट वेव ही है बट क्वांटम में आता है, आती है, मतलब एक झटके में कंटिन्यूस नहीं आती, क्वांटम में आती है, ठीक है। और एक क्वांटम मतलब एक पैकेट्स में आती है, और एक पैकेट की जो एनर्जी है वो एच न्यू होती है। ये किसकी है? प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी। क्या है? Planck's quantum theory. देखो एच के बारे में आइंस्टीन ने बात नहीं करी थी, थ्योरी है, थ्योरम नहीं है, मैथ्स नहीं है, ठीक है। उसने बोला जो टोटल एनर्जी होगी वो हो जाएगा नंबर ऑफ फोटॉन्स इंटू एक फोटोन की energy, Q is equal to N E. ये जो आपका E is equal to H nu है, इसको आप obviously H C by lambda भी कह सकते हो वैक्यूम में। और आपका अक्सर आपके क्वेश्चन में लैम्डा दे रखा होगा, आपको एच सी बाय लैम्डा निकालना होगा, एच की वैल्यू गंदी गंदी से इसको सी से मल्टीप्लाई करो, फिर गंदे से लैम्डा से डिवाइड करो, बहुत मेहनत लगेगी। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, एच सी की वैल्यू याद कर लेते हैं। एच सी की वैल्यू कितनी होती है? One two four two electron volt nanometre, या इसको आप one two four zero electron volt nanometre भी बोल सकते हो, या one two four double zero electron volt angstrom भी बोल सकते हो, ठीक है। मतलब कैलकुलेशन में जैसी रिक्वायरमेंट हो, मतलब कहने का मतलब सिक्स ट्वेंटी वन से डिवाइड करना तो वन टू फोर टू मान लो, और सिक्स ट्वेंटी से डिवाइड करना तो वन टू फोर जीरो मान लो, ठीक है। वो वेवलेंथ कितना उसके आपसे, लेकिन एक क्वेश्चन में अगर आपने वन टू फोर टू ले लिया तो उस पूरे क्वेश्चन वन टू फोर टू ही चलाइएगा, अगर आप, अगर क्वेश्चन में डेटा नहीं गिवन है तो, क्वेश्चन में ये वैल्यू नहीं गिवन है तो। वैसे एच सी की value one two four two electron volt nanometre होती है, याद रखना है, ठीक है। दैट्स लाइक जी को नाइन पॉइंट एट भी लेते हो और टेन भी लेते हो ना, उसी तरीके की बात है कि वन टू फोर टू लेना है कि वन टू फोर जीरो लेना है। चलो, सो, uh, इस तरीके से Photoelectric इफेक्ट को लोगों ने एक्सप्लेन किया, प्लैंक ने और आइंस्टीन ने, ठीक है। तो अब हम लोग इस पर क्वेश्चंस करेंगे। आपको क्वेश्चंस में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ क्या है कि max is equal to E into V stopping is equal to H C by lambda minus phi या फिर एच न्यू माइनस फाई, ठीक है। ये आपके सबसे बेसिक इक्वेशन है और सारे क्वेश्चन मोस्टली जो है वो इसी पे आएंगे, ठीक है। इसी कॉन्सेप्ट से सारे सारे क्वेश्चन बनेंगे। इसको कॉपी कर लो, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब बस कुछ न्यूमेरिकल्स करने और कुछ नहीं है।
कॉपी हो गया,
Yes, sir.
चलो फिर अब क्वेश्चंस करते हैं। एग्जाम्पल लो, ऑब्जर्वेशंस हैं आपके, मैं बता दे रहा हूँ, उसके हिसाब से कुछ क्वेश्चंस होंगे। पहला है lambda incident is equal to 1.98 into ten to power minus seven metre. दूसरा है stopping potential is equal to 2.5 volts. Find K max, work function, new threshold. ठीक है, सॉल्व करिए। हुआ? हम्म, के मैक्स कितना होता है बेटा? सॉरी, तो simply E into V stopping होगा ना, that is equal to 2.5 electron volt. Done, first part. Second part,
Yes sir.
work function निकालना है तो उसके लिए क्या करेंगे, K max is equal to H C by lambda minus phi, this means 2.5 electron volt. अब देखो ये क्या है, one nine, one point nine eight into ten to minus seven metre, that is equal to one ninety eight nanometre, right. So this is 1242 electron volt nanometre upon 198 nanometre minus phi.
So this means phi is equal to one two four two upon one ninety eight, right. तो इसको टू हंड्रेड से डिवाइड करते हैं, करके देखते हैं कितना आएगा। टू हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, ये सिक्स पॉइंट टू वन आएगा ना, सिक्स पॉइंट टू वन है ना, पर टू हंड्रेड वन नाइन्टी एट है, राइट। तो इसमें एक परसेंट हटा दो, सिक्स पॉइंट टू सेवन हो गया ये, ठीक है। मतलब डिनोमिनेटर एक परसेंट घटाए तो न्यूमरेटर जो रिजल्ट आएगा वो एक परसेंट बढ़ जाएगा अप्रॉक्सीमेटली। तो six point two seven minus two point five electron volt, that is equal to three point seven seven electron volt. Okay बेटा, हम्म
सर आप वो कैलकुलेट कैसे किए?
बेटा कैलकुलेट तो अपने से करो मतलब, लेकिन हम मैं आपको फिर भी बता देता हूँ। वन नाइन्टी एट क्या है, टू हंड्रेड से एक परसेंट कम है, है ना।
Yes sir.
तो इसको मैंने ऐसे लिख दिया one two four two upon two hundred into one minus one percent, ठीक है, that is equal to six point two one into one plus one percent, right, ठीक है।
Yes sir.
Sir वो स्टॉपिंग पोटेंशियल को तो माइनस लेके सॉल्व करेंगे ना?
हैं, स्टॉपिंग पोटेंशियल तो माइनस होता ही नहीं बेटा, हमेशा प्लस होता है ना। K K max equal to into V stopping होता है बेटा सिंपली। ये देखो ना यहाँ क्या लिखा मैंने,
सर आप बोले थे ना कि अगर स्टॉपिंग पोटेंशियल दिया है थ्री तो
हमेशा ही पॉजिटिव ही होता है, स्टॉपिंग पोटेंशियल कभी नेगेटिव होता ही नहीं है, ठीक है। यही तो बोला था मैं, निगेटिव हो, हो एक्चुअली में निगेटिव अप्लाई करोगे आप, पर stopping potential by definition positive है, ठीक है। मैग्नीट्यूड ऑफ नेगेटिव पोटेंशियल है stopping potential. Okay
yes sir.
okay, so phi कितना है, three point seven seven electron volt. कोई दिक्कत है इसमें? के मैक्स निगेटिव थोड़ा हो जाएगा। हम्म चलो अच्छा, सी बचा हुआ क्या रह गया ना, सी क्या आएगा भाई, आपको बोला न्यू थ्रेशोल्ड, तो एच इंटू न्यू थ्रेशोल्ड कितना होता है, फाइव होता है। दैट मीन्स न्यू थ्रेशोल्ड जो है वो फाइव बाय एच है। अब इसको कैलकुलेट करने का मेरे पास डायरेक्ट तरीका कुछ भी नहीं है, करना पड़ेगा three point seven seven electron volt. Okay, हम्म, इसमें कोई उपाय नहीं है, ठीक है। Three point seven seven into one point six into ten to power minus nineteen upon H कितना है, six point two six into ten to power minus thirty four, ठीक है। तो ये वन पॉइंट सिक्स है, टेन टू पावर फिफ्टीन हो गया, three point seven seven one point six, चार पॉइंट सिक्स पॉइंट फोर से कम ही आएगा, नाइन के आसपास आएगा, नाइन तो टेन टू पावर फोर्टीन हो जाएगा, ठीक है। That is approximately nine into ten to power fourteen hertz, ठीक है। समझ में आई बात? अब देखो यार, एक्चुअली ये सब कैलकुलेशन आजकल आ जाते हैं एग्जाम में और बहुत तंग करते हैं, और IIT बोलता है डेसिमल का दो प्लेस तक कैलकुलेट करके आंसर लिखो, ठीक है, करना पड़ेगा, ठीक है बेटा। आगे बढ़े,
Yes sir.
अगला एग्जाम्पल है, बीम ऑफ लाइट है, फोर वेवलेंथ्स है, कितने कितने, four thousand angstrom, four thousand eight hundred angstrom, six thousand angstrom and seven thousand angstrom, ठीक है। Each of intensity one point five into ten to power minus three watt per metre square, ठीक है। Beam falls normally on area 10 to power minus 4 meter square of clean metallic surface of work function phi is equal to 1.9 electron volt, ठीक है।
Assuming no loss of light energy, that is, इसका मतलब क्या हुआ, all capable, uh, photons eject one electron. Calculate the number of photoelectrons emitted per second. ठीक है, समझ में आई बात? अच्छा देखिए, ये क्वेश्चन तो सॉल्व होता रहेगा, पहले एक को एक मतलब समझा देता हूँ। कई बार आप लोग ये देखो, पढ़ोगे बुक में कि, अ, नंबर ऑफ या जो फोटो इलेक्ट्रिक जो फोटो इलेक्ट्रिक करंट है ना, current is independent of intensity. कई बार ये पढ़ोगे आप, independent, current is independent of frequency, frequency if intensity is remains unchanged, intensity is unchanged. कई बार ये पढ़ोगे आप लोग ये सेंटेंस, हालाँकि उतना अच्छा अनचेंज्ड, अगर फ्रीक्वेंसी, अगर हम इंटेंसिटी को चेंज नहीं करेंगे और हम फ्रीक्वेंसी को चेंज करें तो करंट पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कई बार ये पढ़ोगे। देखो यार, वहाँ जब वो कोई ऐसी बात कर रहा है ना, ये बात कह रहा है ना, तो वो कुछ स्पेसिफिक मीनिंग करना चाहता है। वहाँ पर इंटेंसिटी का मतलब क्या है? इंटेंसिटी का मतलब वहाँ पे इस सेंटेंस में energy per unit area per unit time नहीं है, क्योंकि अलग-अलग फ्रीक्वेंसी के लिए सेम एनर्जी पे नंबर ऑफ फोटॉन्स चेंज होंगे, राइट? राइट या रॉन्ग? हम्म, बोलो। सेम इंटेंसिटी ऑफ लाइट के लिए सेम इंटेंसिटी मतलब same amount of energy, total energy same है, लेकिन फ्रीक्वेंसी चेंज करोगे तो एक फोटोन की एनर्जी चेंज हो जाएगी, तो फ्रीक्वेंसी कम करोगे तो नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ जाएँगे सेम इंटेंसिटी के लिए। यस और नो?
Yes sir.
है ना? तो बेसिकली जब वो ये सेंटेंस बोल रहा है ना, तो ये वाली इंटेंसिटी बेसिकली फोटोन इंटेंसिटी है, this is not energy intensity, okay. मतलब number of photons falling per unit area per unit time, अगर वो अलग अलग फ्रीक्वेंसी के लिए आप सेम रखते हो तो करंट सेम रहेगा, गिवन कि वो फ्रीक्वेंसी जो है थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से बड़ी है, ठीक है। बट अगर फ्रीक्वेंसी का मतलब energy per unit area per unit time है, तो अलग अलग इंटेंस फ्रीक्वेंसी के लिए हमें अलग अलग नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे, अलग अलग करंट मिलेगा, ठीक है बेटा। जैसे कि ये वाला एग्जाम्पल, इसमें क्या दे रखा है, एनर्जी वाली जो इंटेंसिटी मतलब energy per unit area per unit time watt per metre square, ये अलग अलग वेवलेंथ्स के लिए सेम है और हमें बताना है <clears throat> कि कितने इलेक्ट्रॉन्स बाहर आएंगे। हमें एज्यूम करना है कि जो भी फोटोन इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल सकता है वो निकाल देगा, ठीक है। अब देखो, सबसे पहले तो इसमें ये देखना होगा कि क्या ये चारों वेवलेंथ के पास सफिशिएंट एनर्जी है कि वो हमारे फोटोन को बाहर निकाल पाए, हमारे इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल पाए। तो उसके लिए हम लोग निकालेंगे लैम्डा थ्रेशोल्ड, ठीक है। हम बोलेंगे कि सॉल्यूशन में सबसे पहले क्या निकालेंगे, lambda threshold. H C by lambda threshold कितना आ रहा है, is equal to work function होना चाहिए। दिस मीन्स वर्क फंक्शन का यूज करते हुए हम लोग लैम्डा थ्रेशोल्ड निकाल सकते हैं, H C by phi that is equal to one two four two, क्योंकि एंगस्ट्रॉम में दे रखा है इसलिए one two four double zero कर देते हैं, one two four double zero upon one point nine electron volt, that is greater than six thousand angstrom but less than seven thousand angstrom, right, है ना। हम्म, देयरफॉर कौन कौन कैपेबल है, सेवन थाउजेंड एंगस्ट्रॉम कैपेबल नहीं बचा, four thousand, four thousand eight hundred and six thousand angstrom are capable. ये कैपेबल वेवलेंथ है, सेवन थाउजेंड एंगस्ट्रॉम कैपेबल वेवलेंथ नहीं है, इसको हमने हटा दिया। तो अब हमें हमें बेसिकली कैलकुलेट क्या करना है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स के लिए हमें बताना है कि इन तीनों वेवलेंथ्स के करस्पॉन्डिंग कितने फोटॉन्स आ रहे हैं, राइट। ये नहीं बताना है, एक सेकंड में इन तीनों वेवलेंथ्स के करस्पॉन्डिंग कितने फोटॉन्स आ रहे हैं ये बताना है। ओके, अब देखो Number of photons into H C by lambda is equal to energy, total energy, तो is equal to intensity into area into time. Now time is one second क्योंकि क्वेश्चन बोलेगा पर सेकंड, राइट। दिस मीन्स आपका जो नंबर ऑफ फोटोन्स हैं वो कितना हो जाएगा, I A by H C into lambda. Yes और नो? हम्म, बोलो। That means total number of photons is equal to I A by H C तो कॉमन हो गया, into lambda one plus lambda two plus lambda three, that is equal to intensity into area, इतना इंटू इतना, one point five into ten to power minus seven, one point five into ten to power minus seven into तीनों वेवलेंथ्स का sum eight thousand eight hundred, fourteen thousand eight hundred, fourteen thousand eight hundred angstrom upon H C one two four double zero electron volt angstrom. ठीक है, तो एंगस्ट्रॉम एंगस्ट्रॉम चला गया, इलेक्ट्रॉन वोल्ट को एसआई में कन्वर्ट करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे जूल है, तो ये हो जाएगा one point six into ten power minus nineteen. So this is equal to one point five into one point four eight, एक दो तीन चार, ten to minus six, ten to minus thirteen upon one point two four into one point six into ten to power minus fifteen, right? क्या है ना, कुछ तो मैंने गड़बड़ करी। अच्छा, एंगस्ट्रॉम तो कैंसिल हो गया था, फिर मैं क्या कर रहा हूँ यार, एंगस्ट्रॉम नीचे वाला काट दिया, ऊपर वाला काटा नहीं, इसलिए गड़बड़ हो गई। ये दो जीरो भी काट दो, तो one forty eight into one point five, seventy four add करेंगे, one fifty two, two twenty two into ten to power minus seven upon 124 into 1.6 into ten to power minus nineteen. So ये करीब करीब वन पॉइंट वन एट्टी आया, वन एटी सिक्स में one one ninety approximately one point one into ten power twelve. हाँ वही आंसर कितना है, approximately one point one two into ten power twelve. ठीक है, इतने इलेक्ट्रॉन्स पर सेकंड बाहर निकलेंगे। ठीक है, ये कैलकुलेशन है बेटा, क्या करोगे, मैंने तो बेस्ट पॉसिबल मेथड से कम से कम कैलकुलेशन करके निकाला है। चलो समझ में आया सबको? बेसिकली फॉर्मूला आपके पास एक ही है इस चैप्टर में अभी तक, वो क्या है, एच सी बाय लैम्डा या फिर H nu minus phi is equal to K max. बाकी आपको अपना दिमाग लगाना है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, क्वेश्चन में क्या बोल रहा है उस हिसाब से अपना दिमाग लगा के सॉल्व करना है क्वेश्चन को। ठीक है, समझ में आई बात
सर सारा लैम्डा ऐड क्यों किया?
बेटा? क्योंकि ये एक लैम्डा के लिए ये आया, एक वेवलेंथ के करस्पॉन्डिंग इतने आ, क्या बोलते हैं इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे, तो मैंने सबको तीन के करस्पॉन्डिंग निकालना तो क्या करोगे? हम्म, फोर थाउजेंड के करस्पॉन्डिंग इतना, फोर थाउजेंड एट हंड्रेड के करस्पॉन्डिंग इतना, सबका ऐसा हो गया तो ऑटोमेटिकली सब जब सबको ऐड किया तो लैम्डा मतलब I A by H C common आ गया, lambda one plus lambda two plus lambda three बच गया।
Yes sir.
ठीक है,
Yes sir.
ये स्मॉल एन है, ये कैपिटल एन है, capital N total number of photons, लिखने की जगह कम थी इसलिए ऐसे लिखा।
हो गया?
Yes sir.
Yes sir.
चलो एक क्वेश्चन अब आप लोग खुद से करोगे। कहाँ गया एग्जाम्पल है, a small potassium foil, uh, small potassium foil placed at a distance r is equal to 0.5 meter normal to the direction of light from a point light source with output power P naught is equal to 1 watt is placed. ठीक है, assuming wave nature of light, how long would it take for the foil to soak up 1.8 electron volt from the source to eject an electron?
Assume electron gets energy from an area of foil having radius equal to potassium atom, which is 1.3 into 10 to power minus 10 meter. ठीक है, ट्राई करिए। क्या इसको, इसको ट्राई करके आंसर बताइए मुझे, ठीक है? मैं वेट कर रहा हूँ। I am giving you 10 minutes, calculation है इसलिए।
आराम से आइए, हैप्पी जर्नी।
ठीक है, आराम से, आराम से, आराम से कर
हाँ, कुछ ऐसा नहीं बोल रही। बाय, टेक केयर, खाते पीते आइएगा। हाँ हाँ हाँ, ठीक है, टेक केयर, खाते पीते आइएगा।
ठीक है।
उससे भी दूसरे उसको फोन करा था उठाया नहीं।
ठीक है।
लगता नहीं अब ठीक हो गए जैसे।
नीचे।
क्या बेटा कोई रिप्लाई नहीं किया? 10 मिनट तो हो गए, सो गए सब लोग? हम्म, देखो भैया क्या है, डिस्टेंस दे रखा है, इसका मतलब क्या है, बेसिकली पॉइंट सोर्स है जिसे पावर पी नॉट दे रखी है। आर डिस्टेंस पे आपका वो पोटेशियम फॉइल रखा हुआ है, है ना। तो इंटेंसिटी कितनी हो जाएगी, इंटेंसिटी हो जाएगी P naught power energy per unit time upon area four pi R square, ठीक है। ये इंटेंसिटी हो गई, energy per unit area per unit time. तो ये फॉइल को इतनी एनर्जी सोक करनी है, है ना, इस फॉइल को इतनी एनर्जी सोक करनी है इन इतना एरिया, ठीक है। तो टाइम कितना लगेगा, time is equal to energy जो चाहिए upon intensity into area, right. क्योंकि इंटेंसिटी क्या है, energy upon area into time, तो टाइम कितना हो गया, energy upon intensity into area. So this is equal to, no energy कितनी चाहिए वापस लिख देते हैं, देख लेते हैं, 1.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, 1.8 into ten to power minus sixteen upon intensity कितनी है, P naught upon four pi R square, P naught कितना है 1 watt upon into four pi R square हो जाएगा। P naught upon four pi R square है ना, तो पी नॉट तो 1 हो गया, अपॉन फोर पाई आर स्क्वायर ऊपर चला गया, into four into pi into R square is one by four upon area is 1.3 into ten to power minus, अच्छा ये एरिया लिखना है यहाँ पे, तो ये तो रेडियस है ना, नीचे आ जाएगा एरिया कितना, pi R square, pi into one point three square into ten to power minus twenty. Pi ने पाई मार दिया, फोर ने फोर मार दिया, चलो बढ़िया है। तो क्या बचा, ये टेन टू पावर फोर हो गया ना, हम्म, that is equal to 1.8 upon 1.69 into ten to power four seconds, ठीक है।
मतलब कि करीब करीब दस हज़ार सेकंड से ऊपर लग रहा है, ठीक है, तीन घंटे से ऊपर लग गया। ऐसा कैसे हुआ? मेरा आंसर तो कुछ और ही है।
सर आप इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में कन्वर्ट किए तो वन
हम्म हाँ, वन वन पॉइंट सिक्स छूटा ना मेरा, one point six minus minus nineteen लगेगा।
सर तो आप ten ten to the power nineteen होगा ना minus.
अच्छा वन पॉइंट, वो मैंने वन पॉइंट सिक्स लिखा नहीं और उसको ऊपर डाल दिया, ठीक है। चलो फिर, हाँ तो अब आ जाएगा ग्यारह इंट, वो हज़ार ख़त्म हो गया, जो हज़ार बच गया तो हज़ार ख़त्म हो गया, और बचा वन पॉइंट सिक्स तो सत्रह आ गया ना, दैट इज़ सेवनटीन सेकेंड्स, ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली, है ना। तो बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन तो नहीं था। वो बोलोगे सर आपको ये नहीं पता तो यार ये तो पता और रखना पड़ेगा ना बेटा, ऐसा तो बहुत सारे केसेस सॉल्व कर चुके हैं ना हम लोग। हम्म ठीक है, चलो फिर आज की क्लास यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगली क्लास में हम लोग इस चैप्टर का आपका जो मॉडर्न फिजिक्स में जो एटम वाला है उसका लास्ट पार्ट पढ़ेंगे, that is force due to radiation. और कल ये क्लास वो जो फोर्स ड्यू टू रेडिएशन है वो छोटा ही है, तो डाउट्स भी भेज देना कुछ, नेक्स्ट क्लास में डाउट्स भी डिस्कस कर लूँगा, मतलब कल ही, ठीक है, ओके। उसके बाद हमारे पास बचेगा क्या, न्यूक्लियर फिजिक्स, जो उसके जो नेक्स्ट वीक में मैं कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है बेटा। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए tata bye bye,
Thank you sir.
thank you बेटा।